हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल दोस्तों आज को चटपटा हो जाए तो आज हम बनाएंगे फ्रूट चाट जो की खाने में बेहत स्वाधिश्ट होती है और पॉस्टिक भी तो फ्रूट चाट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बात केले को छील के इसको काट लिया है और इसको हम बाउल में डालेंगे हम रूद मैंने दो रूद दिये पके हुए संत्रे जिसको मैंने बारी बारी काट लिया है और छिलका जो मोटे वाला जो सकत चीज है उसको सेंटर से काट के इसको छोड़ी टुकडों में ऐसे कट कर लिया है यह मैंने पियर रही है नाश पती और थोड़े से अनार के दाने और मैंने एक सेब लिया जिसे मैंने बाउल कर लिया और सब को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से पहले और थोड़ा सा मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल लेंगे चाट मसाला आधा चमच चाट मसाला और आधा चमच साधा नमक साधा नमक डालें चाहे आप इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं मैंने चाट मसाला डाला इसलिए मैंने काला नमक नहीं लगाया क्योंकि काला नमक चाट मसाला में अल्रेडी होता है और इसमें आधा चमच जय जो या फिर एक चताई काली मूर्च डालेंगे और काली मिर्च का आपने देखना है कि अगज अप्शनल है अगर आप नहीं चाहते तो आप काली मेरच बेशक न डालें और इसमें हम डालेंगे एक या फिर आधा जो है निम्बू का रस अगर जाधा चटपड़ा खाते हैं तो एक निम्बू का रस ले लिजे और इसमें हम डालेंगे अब दो चम्मच मीठी इमली की चट्नी जो की हमने पहले भी बनाई है उसकी रेसिपी आप मेरे पिछली है वह बहुत ही अच्छा हो जाता है और खाने में यह बहुत स्वादिश्ट लगती है इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे वाव कितना अच्छा इसका फ्लेवर आ रहा है और दिखने में भी यह बहुत ही अच्छी लग रही है और खाने में तो यह बहुत से खाते हैं तो यह रही हमारी हमारी चट्पटी मिठी इमली की चट्णी वाली तूप चाट मसाले जो हैं आप स्वार के अनुसार कम या जादा सकते हैं यह रही हमारी तूप चाट तो हम आप इसे प्लेट में डाल के सर्फ करेंगे यमी बहुती मज़ेदार लग रही है आप इसे जरूर बनाएए इमली की चट्नी जो है जो फूट चट है उसका स्वाद दुगना कर देती है आप चाहे तो इसमें और फूट्स भी डाल सकते हैं आप ग्रेप्स भी डाल सकते हैं आप शकरगंदी भी डाल सकते हैं कुछ भी डाल सकते हैं यमी बहुती सुन्दर और स्वादिश लग रही है आप इसे जरूर खाईए और बनाएए तो दोस्तों यह रही हमारी फूट चाट तो अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना न भूले और मेरी अगली वीडियो का इंतजार करें धन्यवाद झाल